नमस्कर दोस्तों, 매डिसीन र्यूजओ में आप सभी का स्वागत है। दोस्तो बहुत ही मश्यूर होते जा रहा है रोज्दें ऐयरधिक मरम इसके फाइदे जानेंगे इसके बेनेफिट जानेंगे और इससे क्य운데 इस्तमाल करना ऐथके बहुत सरी सूरे हो गजए में आपको बताने मिल São दोस्तो अगर आप स्कीन एलर्जी से परिशान है दात खाच खुजले आपको परिशान कर रहे है तो यह मरम यह वीडियो सिर्फ आपके लिए है दोस्तो सभी स्कीन टाइप के लिए और फंगस इन्फेक्शन को दूर करने के लिए यह बहुती फाइदमन दैसा मरम है यह कंप्लेटली आईरोधिक है रोजजन हेल्थ केर का बहुती बड़े क्वाटिक है यह परिशान है तो यह इस्तिमाल किजे साथ दुनों के अंदर आपका फंगस गायप हो जाएगा फंगस बोड़ी के किसे भी पाड़ के उपर हो सकता है जहापर पसिना सुकता है वहापर फंगस पनपता है ऐसे पनपने वाले जिद्धी फंगस इंपेक्शन का सफाय करने के लिए यह मरम बहुती फाइदा पहुचाता है इतना इने स्ट्रेच मार्ख जलने का डाग सोराइसीज सेवुआ वो कुवट साबुन के अलर्जी हाथ पेरों का फटना एनकी फटी एडिया चीरा आदी चर्म रोग यह दूर करता है दोस्तों बहुती फाइदा पहुचाने वाले यह मलम को में खोल कर आपको दिखाऊंगा दोस्तों यह रहा जादूई मलम बहुती असरदार है यह रोजडेन आयरदिक मलम दोस्तों इच, स्कैबिज, रिंग वर्म, इकजबा, फटी एडिया, टीनिया इन्फेक्शन, फंगस इन्फेक्शन, बर्म मार्क, स्ट्रेच मार्क वाटाने के लिए बहुती मशूर होते जाना है रिजट में ऐसा प्रडॉक्ट कैसे इस्तिमाल करना है इसके बारे में आपको बताने वाला हूँ जहाँ पर आपको इन्फेक्शन है, चर्म, रोग है, वहाँ पर आपको ठंडे पानी से धुना है इसे रात में सोते समय लगाना है, यानि कि आखरी काम आपको यह होना चाहिए मलम को मसाज नहीं करनी है, बलकि गाड़ा थर में लगाना है, इसकी लेयर ज्यादा मातरा में लगानी है ऐसा साथ दिन बर आप कर सकते हैं, इसे लगाते टाइम या फिर लगाने की बाद दो या तिन बार चमड़ी निकल कर जाती है और फूरा का पूरा फंगस गायब हो जाता है, कुछ परेचिजे में आपको बताने जा रहा हूँ, खटाती का तला हुआ, या फिर दही चास खाने में ना ले, पेट साफ रखी, शक्कर से दूर रहिए, पनीर ना खाये, और कहना चाहूंगा, अगर इसे लगाने की बाद ज्यादा अलर्जी होती है, या फिर ज्यादा जलन होती है, तो उसके ओपर आपको नारिल का तेल लगना है, बहुत फायदा आपको मिलेगा, गैरंटी है, रिजल्ट बे मिसाल है, इस वीडियो को ज्यादा ज्यादा शेर किजिए, बहुत कम रेट में फंगस को आप हटा स होगे, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद,